वेल्कम बैक टू क्लीन न्यूज यूपी चलिए देखते हैं उत्तरप्रदेश की 25 फटा फट बड़ी खबरों को इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट पे बदाना आप पिल्कुल ना पूरें साथ हमारे फेस्बुक पेस्ट को भी फॉलो करें फेस्बुक पेस्व करें इस किर्वत्रिप्शन में दिया गया है योगी सरकार के नई पहल सवतंतरता संग्राम से नानियों के नाम से जानी जाएंगी UP यूपी रोडवेस की बस से स्वातंतरता सेनानियों के नाम पर आपने ट्रेन सुनी होगी लेकिन अब रोडवेस बसों के नाम भी होगे शासन के निर्देश पर ये कवाय शुरू हो गई है जन प्रते निदियों के दोरा भीजे गए प्रस्ताव परिवहन मुख्याले लखना उभेजे जा रही है वहाँ से अनुमोधन का इंतजार है आगरा परिशेतर को यूरो 6 टेकनलोजी से लैस बसे बिले वाली है शेतरिय प्रबंदक ने बताया कि परिवहन विभाग के बेड़े में अत्या दूनिक सुविधाव से लैस सो नई बसे शामिल हो गई है इन में से 99 बसे तयार हो गई है आगरा परिशेतर से BS6 नई बसों के ट्रेनिक दिये जाने को टीज ड्राइवर वा नौ मेकेनिक कानपुर जा रही है बुंदेलखन में प्राकरति खेती को बढ़ावा देने के प्रस्ताओं को यूपी कैबिनेट ने दी मनसूरी बुंदेलखन के सभी साथ जिलों में प्राकरति खेती को बढ़ावा देने के प्रस्ताओं को मंगलवार को उत्तर प्रदेश मंत्री परिशद ने मनसूरी दे दी है इस योजना पर 68.18 करोड रुपे का खर्श आएगा सियम योगी आदितनाद के अध्यक्षता में यहां हुई मंत्री परिशद के बैठक में इस प्रस्ताओं को मनसूरी दी गए बुंदेलखन में चित्रकूर, बांदा हमेरपूर, जालोंचासी, महोबा और ललतपूर जिले आते हैं क्याबिनेट बैठक के बाद उत्रप्रदेश के क्रशी, क्रशी शिक्षा और क्रशी अनुसंधान मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने कहा कि प्राकृति खेती को बढ़ावा देने के लिए बुंदेल खंड के सभी साथ जिलू के 47 विकास खंडों में ऐसी खेती करने का सरकार ने निल्डरिया है योगी कैबिनेट मीटिंग में पच्पन परस्ताव पास 18 नगर पंचायत का गठन होका बुख्य मंतरी योगी आदितनाति मंगलवार को मंतरी परिशत की बैचक की लोग भवन में होने वाली कैबिनेट बैचक में 55 एहम फैसले पर मोहर लगी फिल्म प्रतिवी राज को टेक्स फ्री 18 नई नगर पंचायत के गठन के साथ बुंदेलखन को प्राकृति खेती का हब बनाया जाएगा कैबिनेट के फैसलों की जानकारी देते हुए मंतरी अनिल राजभर और सूरे प्रताप शाही ने बताया कि बीस नगर निकायों की सीमा का विस्तार होगा नगर पंचायत मलिहबाद लखनव महराज गंज राज़ा पूर चित्रकूर्ट मकाव बांदा कट्रा परतापूर भग्वंत नगर उन्नाव महोली सीतापूर नगर पालिका प्रसाद अमरोहा सीतापूर इन सब का सीमा विस्तार किया जाएगा मंकी बॉक्स को लेकर यूपी में अलर्ड जिलास पतालों को एडवाईजरी एरपोर्ट रेल्वे स्टेशन की निगरानी की आदेश भारत में मंकी बॉक्स दूसरा मामला मिलने के बाद इसे लेकर यूपी में एक बार फिर से स्वास्ते महकमा अलर्ट पर है जिप्टी सीम रजेश पाठक ने कहा कि जलास पतालों में निगरानी की जा रही है हवाई अग्डो और रेलवे स्टेशन की भी निगरानी की जाएगी उन्होंने कहा कि सरकार पूरी तरह सतर्क है और हर इस्तिती से निपटने के लिए तयार बता दें कि इसके पहले मई और जून महीने में भी यूपी सरकार ने मंकी पॉक्स को लेकर अलर्ट जारी किया था विश्व सासे संगटन ने भी इसे लेकर चिताबनी जारी की है बताया जा रहा है कि अभी तक 39 देशों में मंकी पॉक्स के एक हजार से जादा मामले सामने आ चुकी है गारियों के सर्विसिंग कराना हुआ महंगा जानी ओटो पार्ट के दाम में कितना इसाफा पेट्रोल डीजल के दामों में बढ़ूतरी के सांसाथ गारी के सर्विसिंग कराना महंगा हो गया है दो महीने के भीतर इंजन वाइल, एर, फिल्टर, कूलेंट, बैटरी सहिच सभी आटो पार्ट के दाम 25 फीजदी तक बढ़ गए वर्क्शोप मालिकों के मताबिक चार पाहिया वाहनों के सर्विसिंग पहले 4,000 से 4,500 रुपे में हो जाती थी, वो अब 5500 से 6,000 रुपे में हो गई वही दोपईया वाहनों के सर्विसिंग में भी 400 से 4500 रुपे का इजापा हुआ इससे वाहन चालों को परीक और बोच पढ़ गया मदरसे में पढ़ाने के लिए भी अब टीटी पास करना होगा जरूरी यूपी की योगी सरकार कर रही विचार उत्रप्रदेश सरकार मदरसा में टीचर्स के न्यूक्ती प्रक्रिया में बदलाव करने के प्रस्ताओं पर विचार कर रही है इसके तहट इन शिक्षन संस्थानों में पढ़ाने के लिए यूपी शिक्षप पातरता परिक्षा को पास करना अनिवारे कर दिया जाएगा मदरसों में नौन इस्लामिक सब्जेक्स जैसे के विज्ञान और सोशल साइंस के शिक्षा को पढ़ावा देना इस कदम का लक्ष है साथ इससे अध्यापकों के चैन में पाट दर्शिता आने के बाद भी कही जा रही है पिलाल मदरसों के मैनेजमेंट की ओर से उन टीचर्स के नुक्ती होती है जिनके पास ग्रेजुएशन और बियट की डिग्री हो यूपी में टीचर भरती से बाहर रहे विशिष्ट बीटीसी 2004 बैच के प्रशिक्षियों की सुप्रीम जीत साथ साल नौ महीने का भत्ता मिलेगा विशिष्ट बीटीसी 2004 बैच में प्रिशिक्षियों के बावजू सहय का ध्यापक पद पर नुक्ती ना पाने वाले उत्त प्रदेश के करीब 500 बेरुजगारों के लिए खुशकबरी है उन्हें 2-2 लाक रुपे से अधिक स्ट्राइपेंड मिलने का रास्ता साफ हो गया दूरस्त विदी से बीट करने वाले विशिष्ट बीटीसी 2004 में प्रिशिक्षियों लेने वालों को हाई कोट ते शासना देश के अनुसार प्रिशिक्षन पूरा होने के बाद से न्युक्ती होने तक पच्छिस सो रुपे प्रतिमा भत्ता देने का देश राज़ सरकार को 18 परवरी 2020 को दिया था इसके खिलाफ प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोट में SLP दायर की थी 11 जुलाई को सुन्वाई में सरवोच अन्या आले ने इसे खारिच कर दिया यूपी बीएट प्रवेश परिक्षा 6 जुलाई को कराई जा चुकी है विमिंदवारों को इस परिक्षा के नतीजों का इंतजार है अगस्त के पहले वीक में नतीजे चारी कर दिये जाएंगे लेकिन इससे पहले MJP रुहिलखन विश्य विद्याले एक महतपून काम करा रहा है दरसल चौधरी चरण सिंग विश्य विद्याले ने संस्थान वहां विद्याले में कारेराच शिक्षकों की सूचना अपलोड करने के संबंद में दिशान अर देश चारी किये रिजल्ट के बाद काउंस्लिंग शुरू होगी जिसके लिए काउंस्लिंग भी कराई जाएगी बीएट पार्टिक्रम में शेक्षिक सतर दो हजार बाइस चॉबिस में काउंस्लिंग प्रक्रिया मौसम के बेरुखी के चलते यूपी के कई जिलों में सूखे के हालात है प्रियागराज को सूखा ग्रस्त घुशित करने के तैयारी शुरू हो चुकी है इस बीच मौसम विज्यानियों ने अगले 24 घंटे में यूपी में हलकी बारिश की संभाव ना जताई उनके अनुसार बंगाल के खाड़ी से उटने वाली हवाई 21 जुलाई से उत्तर प्रदेश में और भी जादा सक्रिय हो जाएंगी इस वज़े से अच्छी बारिश होने की संभावना है बारिश होई तो किसानों को सूख सिराहत मिलने की उम्मीद है हाला कि इसके पहले मौसम विज्ञानियों ने 18 जुलाई को तेज बारिश की संभावना जताई थी लेकिन ऐसा नहीं हुआ गर्वती पत्नी के इलाज के लिए लूट अखलेश यादव ने साधा योगी सरकार पर निशाना बारनसी में गर्वती पत्नी के इलाज के लिए हुई लूट को लेकर समाजवादी पार्टि के अध्यक्ष अखलेश यादव ने योगी सरकार पर निशाना साधा कहा कि ये सरकार की विफलता है अखिलेश आदम ने ट्वीट कर लिखा कि जो सरकार इलाज नहीं करा सकती उसे बने रहने का हक नहीं दरसल वारनसी के रोहनिया में जोयलरी के दुकान से शुक्रवार को सर्राफा कारोबारी के आख में मिर्चे पाउडर डालकर 90,000 के सोने के गहने के लूट हुई थी पुलिस लूट को अंजाम देने वाले प्रद्युम्न पटेल और फुकोली को गिरफतार किया तो पता चला कि उसकी पतनी गर्वती है पुलिस के पूछताच में बताया कि इलाज के लिए पैसे नहीं थे पैसे की तंगी थी इसलिए घटना को अंजाम दिया दिरियों ने दुगनी की फीस कॉलेजिस के प्रिंस्पल और प्रबंदक हुए खिलाब बोले यही हाल रहा तो लचके गात ताला दीन देयालो पादिया गुरकपुर विश्विद्याले ने अपने यहां और अपने सिसंबद कॉलेजिस में नए सत्र से इसनातक के पढ़ाई महंगी कर दी है फीस में करीब दो गुना तक इसाफा हो गया पिशले दो साल कोरोना के चलते खस्ता हालत मद्य और निम्नवर्गिया परिवार और मौनसून के इंतजार में खेतों में धान की रोपाई सुखते देखने को मजबूर किसानों के बेटा बेटी बढ़ी हुई पीस पर पाएंगे या नहीं इसे लेकर संशे था इस संशे ने यूनिवर्स्टी से संबद अनिजी कॉलेजिस के प्रबंदुकों और प्रचारियों के चिलता बढ़ाती एक प्रबंदुक ने तो यहां तक कह दिया कि यदि यही हाल रहा तो कॉलेजिस पर ताला लटकने में देर नहीं लगेगी यूपी में पर्मानेट लाइसेंस के लिए होगा आटोमेटिड ट्राइविंग टेस्ट नहीं हो सकेगा खेल यूपी में आने वाले समय में पर्मानेट लाइसेंस के लिए पूरी तरह से आटोमेटिड ट्राइविंग टेस्ट होगा इससे ड्राइविंग टेस्ट में पास फेल करने की खेल पर रोक लगेगी क्योंकि ये पूरी तरह से आटोमेटिक होगा ये जानकारी परिवान राजय मंत्री दयाशंकर सिंग ने मंगलवार को आयोजित प्रेस कॉन्फरेंस में दी जन्वरी 2023 में होगा यूपी का पहला ग्लोबल इंवेस्टर समेट जाने योगी सरकार का प्लैन यूपी की योगी सरकार पहली बार अंतरास्टी इस्तर का निवेशक समेलन अगले साल जन्वरी में कराने जा रही है लकनों में होने वाले ग्लोबल इंवेस्टर समिट के लिए योगी सरकार जबरदस्त प्लैनिंग कर रही है इसके जरीए दसला करोड का निवेश लाने का लक्ष रखा गया है मुख्यमंत्री योगी आदितनात्य मंगलवार कोचे स्त्रिय बैटेक में समिट के आयोजन का एलान करते हुए कहा कि अब इसके लिए योधिस्तर के तयारिया शुरू कर दी जाए उन्होंने सुझाफ दिया कि इसे कम से कम तीन दिन तक होना चाहिए एक दिन केवल MSME के लिए समर्पित होगा इसे प्रवासी भारतिय दिवस के आसपास आयोजित किया जाएगा तो और भी बेहतर होगा यूपी में हर कदम फूख कर रख रही BJP मिशन 2024 के लिए विजय अभ्यान के साथ विपक्ष की घेरा बंदी CMU के अधितनात के अगुआई में भाच्पा मिशन 2024 के तयारी में जुटी है और यूपी में अपना हर कदम फूख फूख कर रख रही है हर मोचे पर घेरा बंदी देखकर ऐसा लग रहा है जैसे BJP विपक्ष को एक भी मौका देने को तयार नहीं प्रदेश में इस साल विधान सभा चुनाओं से शुरू हुआ भाच्पा का विजया भ्यान लगाता जारी है रस्तानिया निकाय कोटे के विधान परिशा सीट सों या राजज सभा और M.L.C. चुनाओं भाच्पा हर मोर्चे पर सपल रही है अजादी के पहले से चली आ रही प्रक्रिया अगनीपत योजना में जाती विवात पर बोले राजनाज सिंग अगनीपत योजना के तहट जाती प्रमाण पत्र मांगने को लेकर उठे सवालों पर अब रक्षावंतरी राजनाज सिंग खुद सामने आए है उन्होंने इन सवालों को महजब बाब बताया राजना सिंग ने कहा सैने भर्ती की प्रक्रिया में कोई बदलाव नहीं किया गया पुरानी प्रक्रिया को जारी रखा गया है उन्होंने कहा कि ये प्रक्रिया राजादी के पहले से चली आ रही है दरसल अगनिपत योजना के लिए जाती वा धर्म प्रमाण पत्र मांगे जाने पर सियासत शुरू हो गई थी भाजपा सांसत वरुन गांधी, आप सांसत संजय सिंग वजद्यूनेता उपेंद्र कुश्वाहा ने स्यने भर्ती में जाती प्रमाण पत्र मांगे जाने पर सवात खड़े की स्मार्ट सिरी की सूची शुमारु उत्रप्रदेश कि राज़सानी लखनों में एक सांस के बिना महीने भर से कोड़ो का विकास कारे रुका हुआ है पार्शदू का रूप है कि करीब एक महा पहले सदन से पास बजट जारी नहीं किया जा रहा मेयर सैयुकता भाटिया और नगरायुकते दस्तकत नहीं कर रहे वही मेयर इस पूरे मामले पर चुपी साथ रखी है मही चर्चा है कि बजट में प्राफधान ना होने के बावजूद 25 करोड रुपे पहले बुक्तान हो जाना इसका कारण है लखनों के डॉक्टर्स ने वाटसेप पर भेजा इस्तीफा बजजजान हैरान रह जाएं किया यूपी के रासानी लखनों में कुछ दिनों पहले खून के अवैद कारोबार का खुलासा हुआ था इस धंदे बे शामल रहे डॉक्टर्स ने खुद को बचाने के लिए तिग्रम लगाना शुरू कर दिया पंजे गरण के वक्त जो डॉक्टर अपने लाइसेंस लगा रहे थे अब विच्छा पेमारी के बाद बलड बैंकों से पला ज़ाट रही है संचालों को वाटसेप और इमेल के माध्यम से अपना इस्तीफा भेज रहे हैं ताकि खुन के काले कारोबार के चीटे उनके दामन को दागदार ना कर दे हालाकि इन में से एक कभी इस्तीफा सुईकार नहीं किया गया सुईधान रफ़तार फिर पैसेंजर ट्रेन का किराया एकस्प्रेस के बराबर क्यों वसूल रहा रेलवे ना कोई खास सुईधान रफ़तार में तेजी फिर भी रेलवे पैसेंजर ट्रेन का किराया एकस्प्रेस ट्रेन के बराबर वसूल रहा है तो अलग-अलग तरह की क्लास की ट्रेंज का किराया बराबर है मसलन आप गोरकपुर से बस्ती पैसेंजर ट्रेंज से जाएं या फिर एक्स्प्रेस से दोनों ट्रेंज में किराया 40 रुपे ही देना होगा पैसेंजर के यात्रियों को दुगना किराया देकर भी कोई विशेज सुवधा नहीं मिल रही यात्रा में समय भी जादा लग रहा है कोरोना महामारी के बाद स्पेशल के रूप पे चलने वाली एक्सप्रेस ट्रेंज दो डेर साल बाद सामाने हो गई लेकिन पैसेंजर ट्रेंड अभी भी स्पेशल बनी हुई है पैसेंजर ट्रेंड अभी भी अनरक्षित स्पेशल के रूप पे चल रही है और यात्रियों को दुगना किराया देना पड़ रहा है लकनो कानपूर, गुरकपूर, आगरा, मेरट, वारानसी में सोना, महंगा, चांदी, सस्ती भारतिय सराप बाजार ने वंगलवार यानि 19 जुलाई को सोना और चांदी के रेट्स चारी कर दिये कल के दाम पर नज़र डालें तो पिछले दिन के मुकाबले सोने के दाम में मामूली बढ़ोतरी हुई तो वहीं चांदी के दाम में गिरावट देखने को मिले लकनों में वंगलवार को 24 कैरेट सोने का दाम में 160 रुपे प्रती 10 ग्राम बढ़े वहीं चांदी के दाम में 400 रुपे प्रती किलो की गिरावच हुई लगनाओं के अलावा कानपूर, मेरट, गुरकपूर, आगरा, वारणसी में भी सोने और चांदी के दामों में बदलाओ आया शांदार सुकन्या समरधी योजना से बेटी की चमकेगी किसमाइद 15 लाख रुपे का होगा फायता कोई भी परिवाय जितना परिशान लड़कों को लेकर शुरू होना नहीं पसंद कर रहा उतना परिशान लड़की को लेकर होना शुरू हो जाता है लोगों को सबसे बड़ी टेंशन तो लड़की की शादी को लेकर होती है लेकिन आप अपनी इस टेंशन से बहुत सारी आसानी से चुटकारा पा सकते हैं सरकार ने लड़कियों को लेकर एक बहुत अच्छी स्कीम लाँच की है उस स्कीम का नाम है सुकन्या सम्रधी योजना आपको बता दें कि आप इस स्कीम में धाई सो रुपे जमा करने के बाद 15 लाक रुपे बड़ी आसानी से लेकर फाइदा उठा सकते हैं आईस राम बिलास यादब की ट्रस्ट को मिला करोडो का दान विजलैनस की जांच में चौकाने वाले खुलास है के बार विजिलेंस की टीम उनको मिले दान और दान दाताओं के विस्तार से जाच में जुट गई है सी ओ विजिलेंस अनुशा बडूला के अनुसार विजिलेंस के कई टीम्स पूर वाई एस अफसर की संपत्यों के नाप जोग और मुल्यांकन के लिए विभिन शेहरों में नैनी जेल में लगेगी लोक अदालत रहा होंगे सौसे ज़ादा कैदी हाइकूर के चीफ जस्टिस राजेश बिंदल का नैनी जेल में इरिक्षन करने का असर दिखने लगा है कैदियों के रहन सेहन का इस्तर सुधारने और उनको तकनी की रूप से निपुन बनाने के कवायश शुरू हो गई अब जल्दी नैनी जेल में लोक अदालत लगाई जाएगी इस अदालत में छोटे मामलों का निस्तारन होगा ऐसे में सौ से अधिक कैदियों के रहाई संबब हो सकेगी नैनी जेल में अब कैदियों के रोजगार के लिए फूर्ट प्रोसेसिंग यूनिट शुरू की जाएगी परिष्टिय लदिक्षक पियन पांडे ने बताया कि जेल के अंदर मसाला फैक्टरी लगाने के लिए शासन को प्रस्ता आओ भी जा जा रहा है इसके लिए कुछ कमप्पी से वार्ता की जाएगी कि मसाला उन्हें सप्लाई किया जा सके 34 गंटे में 387 नए कोरोना संक्रमें 418 हुए शुषास्त देखें जिले वार भी फ्रेंट उत्र प्रदेश में 24 गंटे में 387 नए संक्रमित में इस दोरां सुष्थ होने वालों की संक्या जादा रही है पिछले 24 कंटे में 418 लोगों ने कोरोना को हराने में सफलता पाई प्रदेश में इस समय सक्रिय मामलों की संक्या 2539 स्वास्ता विभाग लगातार सभी लोगों से साफधानी बरतने और ठीका लगवाने की अपील कर रहा है संक्रमट के मामले में रासानी लगनों पहले और नॉइडा दूसरे स्थान पर है लगनों में 53 और नॉइडा में 48 संक्रमट मिले लगनों में सक्रिय मामलों की संक्या 516 हो गई देश के खास 55 स्टेशन पे सिटी स्टेशन भी शामिल 23 जुलाई तक लगेगी प्रदर्शनी आजादी के मेरत तो होसव के तहट मेरट के सिटी रेलवे स्टेशन को देश के खास 55 स्टेशन के सूची में शामिल किया गया दिल्ली डिविजन से पुरानी दिल्ली स्टेशन और सिटी स्टेशन शामिल है इसी क्रम में आजादी की रेल गारी और स्टेशन सप्ता का शुभारा सिटी स्टेशन पर अपर मंडल रेड प्रभंदक वीके सिंग ने किया इससे पहले वीडियो कॉंफरेंसें के बाद हम से रेलवे मुख्याले से सियार बी वीके त्रिपार्ठी ने सप्ता के बारे में जानकारी थी अगले साल तक कूरी करनी है यूपी पुलिस कॉंस्टेबल भरती जाने कब जारी हो सकते हैं आवेधन फॉर्म उत्रप्रदेश पुलिस भरती और प्रोनती पॉर्ड कभी भी 56,000 पदों के लिए यूपी पुलिस कॉंस्टेबल भरती 2022 के आवेधन प्रक्रियार शुरू कर सकता है दरसल मुख्यमंत्री होगे आदेतिनाति निर्देश दिया कि पुलिस विभाग में 41,000 पदों पर भरती 2023 दिसंबर तक पूरी हो जानी चाहिए इसलिहास से पुलिस बोर्ड ने अब भरती के तयारी करने शुरू कर दी हो सकता है जुलाई आगस्त में भरती का विग्यापन भी जारी कर दिया जाए दरसल कॉंस्टेबल भरती के लिए पहले भरती निकलेगी फिर आवेदन किये जाएंगे आवेदन के बाद लिखित परिक्षा और फिर पीटी और पीएस्टी के बाद फाइनल परिणाम खोशित होंगे तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरे अगर आपको न्यूस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर सर्व करें धन्यवाद